hello दोस्तों, welcome back to the daily dose box. दोस्तों इस video में मैं सीटेट परीक्षा के रिजल्ट के बारे में कुछ आपसे महत्वपूर्ण बात करने वाला हूं। बहुत सारे सवाल सीटेट परीक्षा को लेकर सर्च किए जा रहे हैं, मेरे कमेंट बॉक्स में ही बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि सीटेट में normalization होगा कि नहीं होगा। दोस्तों तो इन्हीं सारे सवालों को कवर करूंगा इस वीडियो में, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में एंड तक। और चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप इस चैनल के महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन कभी मिस तो नहीं करना चाहेंगे। दोस्तों तो चलिए वीडियो शुरू करता हूं और बताता हूं आपको कि सीटेट में normalization होगा या नहीं, और होगा तो किस आधार पर होगा। दोस्तों इस video में मैं रिजल्ट के बारे में बात नहीं करने वाला हूं कि कब आएगा या नहीं आएगा, कब घोषित होगा, कितने बजे आएगा, ये सारी चीजें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला नहीं हूं दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत तरीके की बातें करते हैं और बहुत सारे लोगों में एक संशय पैदा हो जाता है कि पता नहीं अब आगे क्या होने वाला है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ एक सवाल कवर करने वाला हूं जो महत्वपूर्ण सवाल है और बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि सीटेट में normalization होगा या नहीं होगा, और होगा तो किस आधार पर होगा। दोस्तों सीटेट में normalization हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है, ये सारे सवाल आप लोगों के मन में चल रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूं कि सीटेट में जो परीक्षा हुई वो बोर्ड के द्वारा आप लोगों को पेपर जरूर दिए गए और वो पेपर दिए गए आपको दिन के हिसाब से, शिफ्ट के हिसाब से उन्होंने आपको पेपर ही नहीं दिए। उन्होंने पर डे के हिसाब से आपको पेपर दिए और उनके सेट पहले से ही तैयार थे जो पर डे के हिसाब से आपको दिए गए। शिफ्ट के हिसाब से आपका एग्जाम नहीं हुआ तो normalization आपका होगा, जरूर होगा। अगर normalization अगर होता है तो वो आपका दिन के हिसाब से होगा, शिफ्ट के हिसाब से आपका normalization नहीं होगा। दोस्तों जो आंसर की जारी हुई उसके हिसाब से इस रिजल्ट में आपके नंबर जरूर बढ़ के आएंगे। कितने बढ़ के आएंगे ये नहीं बता सकता, लेकिन आपके नंबर इस रिजल्ट में जरूर बढ़ के आएंगे। और दोस्तों अगर normalization होता है तो वो normalization आपका दिन के हिसाब से होगा, क्योंकि शिफ्ट के हिसाब से इन्होंने पेपर ही नहीं दिए। आप लोग परेशान हो जाते हैं, बहुत सारी खबरों पर आप भरोसा कर लेते हैं, तो शांति बनाए रखें, थोड़ा सा धैर्य रखें, बहुत सारी चीजें रिजल्ट आने के साथ ही साफ हो जाएंगी। और जो लोग परेशान हो रहे हैं normalization होगा या नहीं होगा, दोस्तों बिल्कुल हो सकता है normalization, क्योंकि अलग अलग पेपर हुए हैं और अलग अलग दिन के हिसाब से आपको पेपर दिए हैं बोर्ड ने, तो जो normalization होने वाला है वो आपका दिन के हिसाब से ही होगा। इसके अलावा आप जो है इधर उधर की बातें मत सोचिए और किसी भी बात पर भरोसा मत कीजिए। आप अपने ऊपर बिलीफ रखिए, अपना आप काम करिए, तैयारी करते रहिए। जैसे ही रिजल्ट जारी होता है, जैसे ही रिजल्ट आता है, आपके सारे सवाल जो हैं क्लियर हो जाएंगे normalization से संबंधित और आपके आंसर की से भी संबंधित कि कितने नंबर आपके बढ़ने वाले हैं। दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि normalization होगा जरूर, अगर होता है तो वो दिन के हिसाब से होगा, शिफ्ट के हिसाब से normalization नहीं होगा। दोस्तों तो ये जानकारी आपको कैसी लगी, लाइक जरूर करिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे लगा लीजिएगा, शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग परेशान हैं। ये वीडियो बहुत सारे लोगों तक पहुंचना चाहिए ताकि उनके हर सवाल का जवाब उनको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिए Daily dozze box के साथ। Bye bye.